Welcome back to another market analysis video. कल के लिए लेवल्स देख लेते हैं। Nifty, bank Nifty, Nifty fin और Sensex कौन से लेवल्स इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। कल रहेगा वेडनेसडे, BankNifty की एक्सपायरी रहेगी तो पहले उसको डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। अभी BankNifty के अंदर आज मार्केट टोटली साइडवेज रहा। हमारा मेन सेलिंग लेवल था चवालीस हज़ार दो सौ के नीचे, हम एक इमीडिएट बड़ी सेलिंग प्लान कर रहे हैं BankNifty के अंदर। बट यहाँ पर फोर्टी फोर थाउजेंड फोर हंड्रेड के नीचे भी छोटा मोटा सेल ट्रेड प्लान किए थे। बट यहाँ आपको ये समझना पड़ेगा कि अगर फोर्टी फोर फोर हंड्रेड के नीचे सेल प्लान कर रहे हो तो दो सौ पॉइंट का ओनली टारगेट था फोर्टी फोर थाउजेंड टू हंड्रेड तक। मार्केट ने जो कैंडल मॉर्निंग का बनाया वही 44,280 पर क्लोज हुआ है। तो ये 80 पॉइंट के लिए ट्रेड करने का कोई सेंस नहीं है, क्योंकि 280 पे तो कैंडल बंद हो रही है और नीचे का टारगेट दो सौ, टू हंड्रेड के लेवल का है, तो 80 पॉइंट्स का टारगेट हो गया और ऊपर स्टॉप लॉस मिनिमम 150 पॉइंट का लग जाएगा। तो ऐसा रिस्क रिवॉर्ड के बेस पे ट्रेड लेना नहीं है जिसमें रेजिस्टेंस जो है पास में हो, सपोर्ट पास में हो और रिस्क रिवॉर्ड नहीं बैठ रहा हो, तो ऐसे ट्रेड को आपको छोड़ देना चाहिए। ये सिंपल बेसिक है, ठीक है। अभी यहां पर मार्केट इसी लेवल पे साइडवेज होके गया, ये काफी अच्छा साइन है अगर मार्केट सेलिंग दिखाता है तो, ठीक है। यहां पर मैंने आपको बोला था चवालीस दो सौ के नीचे सेलिंग आ सकती है और चवालीस दो सौ के आसपास तीन सौ साढ़े तीन सौ के आसपास साइडवेज भी हुआ है, तो ये एक अच्छा साइन है। अगर कल फ्लैट ओपनिंग देके, गैप डाउन ओपनिंग देके मार्केट पंद्रह बीस मिनट यहां पर सस्टेन करके चवालीस दो सौ फोर्टी फोर टू हंड्रेड को नीचे ब्रेक करता है तो इमीडिएट टारगेट आपके चवालीस हजार तक की सेलिंग के रहेंगे। इसके नीचे मार्केट फिसलता है तो तैंतालीस हजार फोर्टी थ्री सिक्स हंड्रेड तक भी नीचे गिरावट दिखा सकता है, ठीक है। अगर मार्केट ऊपर निकलता है तो अभी बाय मत करो, पहला आपका बाइंग होना चाहिए forty four five hundred round number के ऊपर छोटा मोटा बाय ट्रेड। अगर फोर्टी फोर फाइव हंड्रेड ऊपर क्रॉस करता है तो पहला टारगेट फोर्टी फोर सिक्स हंड्रेड, दूसरा टारगेट फोर्टी फोर सेवन फिफ्टी eight hundred का। ये सौ डेढ़ सौ पॉइंट के टारगेट के लिए बाय करते रहेंगे। जब तक एट हंड्रेड का लेवल ब्रेक नहीं होता तब तक फास्ट बाइंग भी आपको नहीं दिखाएगा मार्केट, ठीक है। तो पाँच सौ के ऊपर छोटा मोटा बाय ट्रेड है, स्कैल्पिंग में जाओ, अगर ट्रेड मिल रहा है तो देखो, अदरवाइज छोड़ दो, ऑप्शन सेलर का मार्केट है। अगर मार्केट नीचे फोर्टी फोर टू हंड्रेड को ब्रेक कर रहा है या फिर ऊपर फोर्टी फोर एट हंड्रेड को ब्रेक कर रहा है तभी आपको ट्रेड मिलेंगे, अदरवाइज ट्रेड मिलेंगे नहीं। बट ये बात ध्यान रखो, अगेन फोर्टी फोर एट हंड्रेड भी आपका ऊपर ब्रेक होता है फोर्टी फोर थाउजेंड एट हंड्रेड का लेवल, तो इसके ऊपर पहला टारगेट तो पैंतालीस हजार का ही है। दो सौ पॉइंट का फ्रेश बाइंग आपको पैंतालीस हजार के ऊपर ही देखने को मिलेगी। यही एक्सपायरी लग रही है। फिलहाल हमारे पास आठ नौ सौ पॉइंट की साइडवेज रेंज है। अगर इसके बीच में रह गया तो मे बी मोमेंटम ना आए, बट अगर चवालीस आठ सौ then पैंतालीस हजार ब्रेक करता है तो अच्छी मोमेंटम, या फिर चवालीस दो सौ नीचे ब्रेक करता है जिसके काफी हाई चांसेस लग रहे हैं कल ही के दिन में, तो फिर यहाँ पर एक सेलिंग के लिए बड़ा ट्रेड हमें देखने को मिल सकता है। अभी हम बात कर लेते हैं Nifty की। उन्नीस हजार पाँच सौ अट्ठाईस के आसपास क्लोज किया है, पाँच सौ का सपोर्ट इसमें भी मैंने आपको दिया था, यहीं पर मार्केट साइडवेज हो सकता है या फिर पाँच सौ के लेवल को नीचे ब्रेक करेगा तो सेलिंग दिखाएगा। पर एटलीस्ट मैं हमेशा आपको बोलता हूं पंद्रह बीस मिनट होल्ड करे, उसका वेट करो। देखो पहली कैंडल यहां पर पाँच सौ के नीचे निकली, चार सौ सत्तर अस्सी तक गई, अगली ही पंद्रह मिनट की कैंडल ने मारूबोजू देके डायरेक्टली ऊपर आ गई। तो ऐसे ट्रैप होता है। एक पंद्रह मिनट की कैंडल बनने के बाद में भी पांच दस मिनट देखा करो कि मार्केट ऐसे इंपॉर्टेंट लेवल, जरूरी नहीं है हमेशा, बट ये उन्नीस हजार पाँच सौ का लेवल हम कल बहुत ही इंपॉर्टेंट था हमारे लिए Nifty के चार्ट पे। अगर ऐसे लेवल ऐसे ब्रेकडाउन और ब्रेकआउट मार्केट दे रहा है तो बीस पच्चीस मिनट पंद्रह मिनट कैंडल बनने के बाद में भी पांच दस मिनट लेवल के सस्टेन होने का वेट किया करो, उसके बाद में ट्रेड लिया करो, ठीक है।
अभी उन्नीस पाँच सौ का जो लेवल है, उन्नीस पाँच सौ के लेवल पे मार्केट ने सपोर्ट लिया, 480 के लेवल पे। अगर फ्लैट ओपनिंग मिलती है, गैप डाउन निकलता है, 19,480 के नीचे फ्रेश सेलिंग कंटिन्यू कर देना। 19,400 पहला टारगेट होना चाहिए, 19,320 दूसरा टारगेट होना चाहिए। सेलिंग साइड में बड़े टारगेट देखने को मिल सकते हैं। अगर मार्केट इसी के बीच में है तो कोई ट्रेड मिलेगा नहीं, ऊपर आएगा तो 19,600 आपका यहाँ पर एक सेल ट्रेड होना चाहिए, जहां शूटिंग स्टार वगैरह देख के आप वापस से सेलिंग प्लान कर सकते हो। कल क्लियरली बोला था 600 का लेवल ब्रेक होता है तो 500 तक तो गिर ही जाएगा और ये चीज आपको 100 पॉइंट Nifty में इजीली देखने को मिल गए। हालांकि 15 मिनट की कैंडल नहीं सारी मोमेंटम खा गई, बट जो छोटे प्लेयर्स हैं, जो प्रोफेशनल हैं, जिनको ट्रेड करना आता है, एक ही 15 मिनट की कैंडल में 5-5 मिनट की 3 कैंडल या 3-3 मिनट टाइम फ्रेम में ट्रेड करके निकल गए, वो प्रॉफिट बना के 600 से 500 तक की मोमेंटम मिली है। बट अभी हमारा यही 600 का लेवल रेजिस्टेंस होने वाला है। अगर वापस 600 पे गैप अप देखने को मिलता है या शूटिंग स्टार वगैरह देख के सेल करेंगे, या फिर 19,480 का लेवल नीचे ब्रेक होता है तो यहाँ पर वापस से सेलिंग करेंगे। 480 क्या वापस से 500 के नीचे सस्टेन करे तो वहां आप सेलिंग कर सकते हो, चाहे वो 490 पे मिलता है, 485 पे मिलता है, 480 पे मिलता है, कहीं भी सेल कर सकते हो। अगर मार्केट यहाँ पर साइडवेज हो रहा है पूरे दिन और 19,600 के लेवल को ऊपर ब्रेक कर रहा है, यहाँ पर शूटिंग स्टार ना देख के इसको ऊपर ब्रेक कर रहा है, तो इधर से स्कैल्पिंग बाय बनेगा जो 19,700 तक की मोमेंटम रहेगी। अदरवाइज साइडवेज मोमेंटम है, बाइंग भी अभी कुछ खास दिखाई नहीं दी है और सेलिंग के लिए हमारे पास अच्छा साइन है, बट उसके लिए सपोर्ट का ब्रेक होना जरूरी है। अभी हम बात कर लेते हैं फिर Nifty आज की एक्सपायरी कैसे रही। वही पहली 15 मिनट की रेड कैंडल बनी, उसके बाद में मार्केट साइडवेज रहा। 19,700 के नीचे फिर Nifty में सेल ट्रेड प्लान किए थे, बट मार्केट साइडवेज हो गया, 650 के आसपास सपोर्ट ले लिया, तो यहाँ पर मे भी आपका एक स्टॉप लॉस सेट हुआ होगा। अभी हमारा ट्रेड होना चाहिए 19,650 के नीचे, 19,650 के नीचे फिर Nifty निकलता है तो इसके नीचे फ्रेश सेलिंग बनेगी। पहला टारगेट तो आपका 50 पॉइंट का ही होना चाहिए 19,600, दूसरा टारगेट 600 ब्रेक होते ही 19,500 तक की सेलिंग भी आ सकती है। अपसाइड बाइंग का टारगेट है तो पहला रेजिस्टेंस आपका इसके अंदर एक और बनेगा, जो कल लेवल ड्रॉ नहीं किया था वो आज बता देता हूँ। यहाँ पर एक और लेवल आपका बनेगा 19,800 का लेवल, तो 800 के ऊपर छोटा मोटा बाय ट्रेड बनेगा, अदरवाइज बाइंग कुछ नहीं है। वापस 800 पे आता है जहां से आज गिरा है, तो पहले शूटिंग स्टार वगैरह देखो आपको सेल मिलेगा। अगर 800 ऊपर ब्रेक हो जाता है, सस्टेन करता है 15-20 मिनट, तो यहाँ से छोटी मोटी बाइंग 850 900 तक कंटिन्यू हो सकती है, ठीक है। बाकी मेन सेलिंग ही है, 19,650 के नीचे सेल है, उससे पहले कोई ट्रेड नहीं है, ठीक है। अभी Sensex को भी देख लेते हैं, 65,500 पे क्लोजिंग मिली है, 65,400 का सपोर्ट था, वहीं सपोर्ट लिया, थोड़ा सा नीचे निकला, वापस ट्रैप करके ऊपर आ गया क्योंकि 15 मिनट की एक कैंडल भी सस्टेन नहीं हो पाई। एंड then बाद में अभी कंटिन्यू कर सकता है मोमेंटम को 65,400 के नीचे या फिर 350 के नीचे आपको सेलिंग कंटिन्यू होती हुई दिखाई दे सकती है। और सीधा 300-400 पॉइंट की सेलिंग लेके चलना, सीधा पैंसठ हज़ार तक Sensex आपको फिसलता हुआ दिखाई देगा। राउंड नंबर कभी भी टच कर सकता है 350 के नीचे। अगर ऊपर आता है तो पैंसठ सात सौ पचास जहां से आज गिरा है ये फिर से रेजिस्टेंस बन जाएंगे। इधर शूटिंग स्टार वगैरह देख के सेल करना है हमको। अगर साढ़े सात सौ आठ सौ के लेवल के ऊपर पंद्रह बीस मिनट सस्टेन करता है Sensex sixty five thousand seven fifty to eight hundred की रेंज को सस्टेन करता है, then 800 के ऊपर हम छोटा मोटा डेढ़ दो सौ पॉइंट के लिए बाय ट्रेड भी ले सकते हैं, ठीक है। तो तीनों चारों इंडेक्स में फिलहाल मेरे को सेलिंग ही दिखाई दे रही है। अगर सपोर्ट नीचे ब्रेक होते हैं तो सेलिंग आ सकती है। BankNifty के ऑप्शन चेन अगर हम देखें तो डेटा कहाँ पड़ा है, वैसे हम इसको करना भूल गए। 44,300 400 के आसपास यहाँ पर आप देखेंगे Bank Nifty के अंदर मेन डेटा आपको कुछ खास यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा है। ऑप्शन चेन पे मैक्सिमम कॉल राइटिंग हम यहाँ पर देख लेते हैं। मैक्सिमम कॉल राइटिंग है चालीस लाख की चवालीस पाँच सौ, जो मैंने आपको एक रेजिस्टेंस बताया चवालीस पाँच सौ के ऊपर ही बाइंग बनेगी, उससे पहले नहीं बनेगी। अगर हम पुट राइटिंग की बात करें तो मैक्सिमम पुट राइटिंग तो कुछ खास यहाँ पर है ही नहीं, सबसे ज़्यादा है चौंतीस लाख की चवालीस तीन सौ और चवालीस दो सौ पर छब्बीस लाख की ये डेटा ब्रेक होता है तो यहाँ से एक सेलिंग देखने को मिल सकती है। हालांकि ये Banknifty option chain पे इतनी पोजीशन बिल्ड ही नहीं हुई है क्योंकि बीच में एक छुट्टी भी आ गई थी। I hope आपको लेवल समझ में आए होंगे। If you like this video please click on like button and subscribe the channel. Thank you.